स्वागत है आप सभी के हमारे sajir bike guru channel में आने के लिए धन्यवाद। दोस्तों, मेरा नाम है सजीरुद्दीन और आप देख रहे हैं sajir bike guru। तो चलिए कुछ नया सीख लेते हैं। आज लाया हूँ बजाज कंपनी का Kawasaki Boxer बाइक है। इसका फुल इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम मैं आपको डिटेल्स के साथ बताऊंगा और करके दिखाऊंगा कौन सा वायर कहाँ का है, आपको स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बाइक को खोल लेता हूँ। खोलने के बाद पूरा वायर जो होती है मैं आपको बताऊंगा किस तरह से कौन सा तार कहाँ का है, सीडीआई का तार कहाँ का है और इग्निशन कॉयल का कौन सा कलर है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और अगर आपका बाइक में फायरिंग नहीं आता है तो क्या चेक करना पड़ेगा आपको, और सीडीआई में क्या-क्या तार घुसता है, पिकअप कॉयल का, इग्निशन कॉयल का तार कहाँ से आता है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, ये है आपका सीडीआई कॉयल का जैक है, ठीक है। मैं पूरा डिटेल्स का साथ आपको बताऊंगा। पहले सीडीआई को खोल लिया, ये है मेरा जैक सीडीआई का। ये जो रेड कलर के तार आपको दिखाई दे रहा है ना, ये बॉक्सर बजाज कंपनी का जो बाइक होती है, ये रेड कलर का तार जो मैग्नेट से आता है, स्टार्टिंग कॉयल का जो तार होती है स्टार्ट होता है इसी से। और ये रेड कलर का तार जो है देखिए, ये मैग्नेट का कॉयल प्लेट से आता है, आर्मेचर से, और ये आपका स्टार्टिंग कॉयल का वायर है, ये रेड कलर का, ठीक है। उसके बाद ये जो काला वायर दिखाई दे रहा है ब्लैक, ठीक है, ये ब्लैक आपका चल जाएगा इग्निशन कॉयल पे। ये जो ब्लैक कलर का तार है इग्निशन कॉयल पे चल जाएगा, जिसमें कि उस पर जाके ज़्यादा वोल्ट चालू करेगा। तो मैं दिखा देता हूँ, देखिए ये आपका इग्निशन कॉयल, और इग्निशन कॉयल पे काला ये तार जो है वायर ब्लैक, ये चल जाएगा और वहाँ जाके वोल्ट देगा, ठीक है। रेड भी हो गया, ब्लैक भी हो गया। रहा ये आपका जो वाइट के अंदर जो रेड कलर है, वाइट के अंदर जो रेड कलर है वो आपका इंजन से, आर्मीचर से, पिकअप कॉयल से आता है। देखिए ये इंजन कॉयल प्लेट का तार है, मेरा कटी हुई है, मैंने जॉइंट करा हुआ है। ये जो देखिए वाइट कलर का साथ जो रेड मिक्सचर है, देखिए ये आपका वाइट प्लस रेड कलर का जो पिकअप कॉयल से तार आता है, ये, ये इंजन से आता है दोस्तों, ठीक है। देखिए ये इंजन से आता है और पिकअप कॉयल जो अंदर है वही ये तार है। अब रहा यहाँ एक जो पीला कलर का तार जो है और ब्लैक, पीला ब्लैक जो है ना, मिक्सचरिंग जो तार है पीला ब्लैक, ये आपका बॉडी है, ठीक है। देखिए ये बॉडी जो है आपका ब्लैक और पीला है, ये बजाज कंपनी में बॉडी देता है पीला ब्लैक को, ठीक है। बस यहाँ आपका हो गया। और ये जो आपका वाइट ब्लैक है, वाइट ब्लैक का आपका जो वायर है आपका चल जाता है इग्निशन ऑफ ऑन जो स्विच होता है, चाबी का जो मेन स्विच, वहीं पे चल जाता है, ठीक है। आपको मैं बताता हूँ डिटेल्स के साथ। देखिए ये जो चाबी का स्विच है, देखिए ये चाबी का स्विच है और ये ये तार चल जाता है सीडीआई पे, ये बंद करता है बाइक को, ठीक है, बंद करने के लिए ही है ये, आपका लाइन चालू करने के लिए नहीं है, ये बाइक को स्टार्ट को बंद करने के लिए है। चाबी जब ऑफ करेगा तो ये शॉर्ट कर देगा और इसका फायरिंग बंद कर देगा और आपका बाइक बंद हो जाएगा। तो पूरा अगर सिस्टम ठीक रहेगा तो आपका फायरिंग लाइन ज़रूर आएगा, आप, आपका बाइक भी स्टार्ट होगा। तो आशा करता हूँ आपको सीडीआई के बारे में काफ़ी जानकारी हो गया। तो अब चलते हैं, मेरा ये है R R unit regulator rective charger rectifier, यही बाइक बैटरी चार्ज देता है और हेडलाइट को लाइन देता है और आर्मीचर से वोल्ट आता है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, यहाँ भी आपका चार कलर का तार है, ठीक है। तो यहाँ भी मैं बता देता हूँ कौन सा वायर कहाँ का है। ये जो मेरा मार्किंग कर रहा है, ये जो तार है, वायर है, ये चल जाता है आपका कॉयल प्लेट से आता है दोस्तों, ठीक है। कॉयल प्लेट बोले तो इंजन का जो आर्मीचर है, आर्मीचर कॉयल जो होती है, हेडलाइट, हेडलाइट जो देता है वही आपका आता है दोस्तों। हेडलाइट पर अभी नहीं जाएगा, मैं आपको बताता हूँ, ये आर्मीचर से आता है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए ये आपका बैटरी को देता है दोस्तों, ठीक है। ये जो वाइट कलर का तार है, रेगुलेटर चार्जर मैं आपको दिखाया, ठीक है, ये फ्लास पे आके लगेगा, ये प्लास पे आके लगेगा, ठीक है। देखिए बस ये जो आपका पीला कलर का तार है, ये पीला कलर का तार आपका चल जाएगा हेडलाइट स्विच पर। ये है हेडलाइट स्विच, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। देखिए ये जो आपका पीला कलर का तार है आपका चल जाएगा हेडलाइट स्विच पर। ये जो हेडलाइट स्विच है यहीं पर डायरेक्ट आ जाएगा स्टार्ट होने के बाद। जब यहाँ पे लाइन आ जाएगा, जब हेडलाइट आप देगा तो ये डिपार जो स्विच होती है इसे लाइन दे देगा, एक पॉइंट बॉल आपका जल जाएगा। उसके बाद आप अपर डिपार कर सकते हैं, ठीक है। जब हेडलाइट आप देगा अपने आप चलाएगा डिपार स्विच पर, एक पॉइंट जल जाएगा, आप अपर डिपार हो जाएगा इसमें, ठीक है, दोनों बॉल जल जाएगा। तो आपको हेडलाइट का भी जानकारी हो गया, हेडलाइट का वोल्ट कहाँ से आता है, रेगुलेटर चार्जर से आता है, ठीक है। और यहाँ से एक ग्राउंड ले लेगा बॉडी, बस दोनों लाइट आपका जल जाएगा। अब चलते हैं इग्निशन स्विच पर। यह है आपका इग्निशन स्विच का सॉकेट है, देखिए इग्निशन स्विच है और उसका सॉकेट है ये। अब इसमें वोल्ट कितना आएगा, कहाँ से आएगा और बंद बंद होता है किस तरह से होता है, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बैटरी से वोल्ट आता है, ये जो वाइट कलर का तार है, यहाँ चार तरह चार तार है, एक एक वाइट कलर का है, एक ब्लैक में पीला है और एक आपका ब्लैक में वाइट है, ठीक है। तो ये जो वाइट कलर आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये जो वाइट कलर, ठीक है, ये वाइट कलर का तार आपका चल जाएगा, बैटरी डायरेक्ट चल जाएगा दोस्तों। देखिए ये जो आपका फ्लैश है, फ्लैश चिन्ह, देखिए बैटरी का मेन जो पोल होता है फ्लैश चिन्ह, वही से आएगा वोल्ट, ठीक है। और देखिए ये चाबी स्विच पुश करने का बाद यहाँ बारह वोल्ट लाइन देगा, पूरे बाइक पर यही लाइन जाएगा चाबी का स्विच पुश करने के बाद। ये जो आपका थोड़ा मैं दिखा रहा हूँ तार मिट्टी कलर का है, और रहा ये दोनों काला वाइट और काला पीला है, ठीक है। काला वाइट पहले मैं बता देता हूँ कहाँ से आता है। देखिए ये सी डी आई से आता है दोस्तों, सी डी आई से लाइन जाता है, सी डी आई से ये काला वाइट जाता है बंद करने के लिए चाबी स्विच पर, ठीक है। देखिए काला वाइट है और एक काला पीला जो वायर है ये आपका बॉडी है, इसी से बाइक बंद होता है। बॉडी बोले तो यहाँ आपको दिखा देता हूँ, इग्निशन कॉयल पर ये बॉडी करा हुआ है। तो ये आपका चारों कलर आपका मिल गया, कहाँ कहाँ से वोल्ट आता है बंद करने के लिए। देखो मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। थोड़ा स्टार्ट हो गया, अभी बंद हो गया, मेरा ट्यूनिंग कम है। अब मैं आपको दिखाता हूँ बाइक ये शॉर्ट करके स्टार्ट होता है कि नहीं। देखो ये मैंने शॉर्ट कर दिया है काला पीला और काला ब्लैक को। अब ये बाइक स्टार्ट नहीं होगा, एकदम नहीं होगा ये बाइक स्टार्ट। अब देखो ये वायर खोलने का बाद स्टार्ट हो जाएगा। देखो देखो स्टार्ट हो गया एकदम, ठीक है। तो आपको आशा करता हूँ ये जो मेन स्विच है इसके बारे में आपको जानकारी हो गया। ये जो कौन सा कौन सा वायर है आपको मैं बता दिया। काला पीला और काला ब्लैक ये आपका स्टार्ट के लिए है, और वाइट कलर का जो और थोड़ा मट्टी कलर का जो तार है वो आपका बैटरी का वोल्ट है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया। आप इंडिकेटर के बारे में मैं बताऊँगा, आपको जानकारी दूंगा, ठीक है। देखिए दोस्तों ये फ्लाशर पे आते हैं हम लोग पहले, क्योंकि फ्लाशर में मेन पॉइंट है इसका। ये आपका रिले है और ये जो आपका ऑरेंज कलर का तार है और मिट्टी कलर का तार जो है, ठीक है, मिट्टी कलर का तार जो है आपका बैटरी स्विच से पुश होने का बाद आता है। देखिए चाबी अब ऑन करेगा तो यहाँ वोल्ट आ जाएगा, चाबी बंद करेगा तो बंद हो जाएगा।
तो देखो मिट्टी कलर का तार जो है आपको फ्लासर में घुस गया। उसके बाद ऑरेंज कलर का तार आपका चला चलाएगा इंडिकेटर स्विच पर। इंडिकेटर में तीन पोल होता है दोस्तों, ठीक है, तीन पोल होता है। देखो एक दो तीन, तीन पोल होता है। तो मेन पोल पे आ जाएगा ऑरेंज कलर का तार, ठीक है। ये जो ऑरेंज कलर का तार है ये मेन पे आएगा और दोनों दो साइड पे रहा। अब देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ये दोनों को शॉर्ट कर दिया, इस साइड पे किया तो अब उस साइड पे किया तो राइट साइड को शॉर्ट कर दिया, बस इंडिकेटर जल गया। देखिए इस तरह से इंडिकेटर जलता है और इसी तरह से वायरिंग बनता है दोस्तों। आशा करता हूँ आपको इंडिकेटर का पता चल गया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, कलर थोड़ा दिखा देता हूँ, लेफ्ट साइड का कौन सा है, राइट साइड का कौन सा है। ये जो आपको थोड़ा वाइट कलर का जैसा दिखाई दे रहा है ये राइट साइड का है, ये राइट साइड का इसका मेन है। और ये आपका थोड़ा सबूज कलर का दिखाई देगा, देखिए देखिए ये सबूज कलर का है, आपका लेफ्ट साइड का है। अब दोनों एक एक करके लग गया और बाकी रहा एक तार बॉडी। तो आप कहीं भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ आपको काला पीला जो तार है ये बॉडी होगा, दोनों का एक एक करके लगा देगा, बस आपका इंडिकेटर जल जाएगा, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों, ये है आपका पीछे का जो बैकलाइट होती है, बैकलाइट से आते हैं। बैकलाइट कहाँ से वोल्ट देता है, कौन सा क्या देता है, मैं आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों, ये आपका बॉडी है अर्थिंग, ठीक है, ये आपका अर्थिंग है बॉडी। और ये जो बीच में है इसका ब्रेक स्विच से आता है, रियर फ्रंट जो ब्रेक होता है, देखिए ये जो ब्रेक होता है ये पुश करने के बाद बारह वोल्ट दे देता है, पीछे बॉल जल जाता है। और सामने हैंड ब्रेक जो होती है खींचने से भी यहाँ वोल्ट आ जाता है। और रहा जो ये लाल कलर का जो रेड रेड कलर का जो तार होती है, रेड और सादा जो है वाइट कलर, आपका हेडलाइट देने के बाद यहाँ वोल्ट आ जाता है। देखो ये जब आपका हेडलाइट को ऑन करेगा तो आपका यहाँ से पुश के पीछे आ जाएगा, पीछे का बैकलाइट बॉल आपका जल जाएगा, ठीक है। ब्लैक में वाइट है और रेड में वाइट है और आपका बीच में जो है सबूज कलर का तार है। अब आते हैं इंडिकेटर पे। ये जो आपका वाइट जैसा लग रहा है ये आपका राइट साइड का है और ये जो आपका है थोड़ा सबूज कलर का तार ये आपका लेफ्ट साइड का है। और एक एक तार रहा वो आपका बॉडी है, काला जो पीला तार होता है साथ में देखिए काला पीला है ना, ये आपका बॉडी है। आप दोनों इंडिकेटर का तार बॉडी यहाँ से ले सकते हैं।
दोस्तों यहाँ एक कंडेंसर होता है, इसका वोल्ट होता है पच्चीस सौ साठ, पच्चीस पच्चीस सड़चालीस सौ वोल्ट, ठीक है। तो ये जो आपका रेगुलेटर चार्जर को आप ये खींचता है वोल्ट को और ये कैप्चर करके बाइक को फिल्टर करके ये देता है। अगर ये ख़राब हो जाएगा तो इसका हॉर्न बैटरी चार्ज ठीक से नहीं देगा। अगर ये इसका पोल भी टूट जाएगा तो नया लगा दीजिएगा। देखिए हॉर्न जो होता है यही से स्टार्ट करने का, अगर आपका बैटरी भी कम चार्ज होगा तो ये आपका फिल्टर करके वोल्ट आपको दे देगा अच्छा से, ठीक है, एकदम अच्छा से दे देगा। तो चलिए और कुछ जानकारी आपको देता हूँ। जैसे कि सोच लिया आपका बाइक में लाइन नहीं आता है, लाइन नहीं आता है तो आप क्या पहले चेक करेगा, मैं आपको बताता हूँ। पहले क्या आपको लगा देता हूँ। अभी मेरा बाइक ठीक है, मैं आपको सलाह देता हूँ, ठीक है। अगर आपका बाइक स्टार्ट नहीं होगा, लाइन नहीं आएगा तो आपको देखिए यहाँ जो सी डी I coil है, सबसे पहले आपको यहाँ चेक कीजिए। ये जो रेड कलर का तार है ये आपका स्टार्टिंग कॉयल है, आर्मीचर कॉयल से अलग है, ये स्टार्ट करने के लिए खाली है। अगर यहाँ लाइन आपका आएगा तो आपको सोचना चाहिए जो मेरा मैग्नेट आर्मीचर कॉयल ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा थोड़ा मेरा यहाँ अकेला अकेला करता हूँ, तकलीफ़ होता है दोस्तों। देखिए गौर से देखिए, थोड़ा थोड़ा आ रहा है, क्योंकि देखिए थोड़ा झटका दे रहा है, इसका मतलब लाइन आ रहा है। मेरा आर्मीचर कॉयल ठीक है, आर्मीचर कॉयल ठीक है, ये कॉयल ठीक है। अब मैं पिकअप कॉयल को भी चेक कर लेता हूँ। पिकअप कॉयल में कोई वोल्ट नहीं आता है दोस्तों, ये समझ लीजिए। कभी भी कोई भी बाइक में पिकअप कॉयल से वोल्ट नहीं आता है, लेकिन पिकअप कॉयल का जो मेन तार होता है और स्टार्टिंग कॉयल का जो तार होती है, यहाँ मैं फायरिंग करूँगा। अगर फायरिंग करेगा तो मेरा पिकअप कॉयल भी ठीक है। देखिए यहाँ शॉर्ट करने से ये जो स्टार्टिंग कॉयल का रेड कलर का तार है, यहाँ मैं शॉर्ट करूँगा और शॉर्ट होता है। इसका मतलब मेरा पिकअप कॉयल और स्टार्टिंग कॉयल दोनों ही कॉयल ठीक है। ये बाइक एकदम स्टार्ट हो जाएगा अगर मेरा सी डी I coil अच्छा रहेगा तो। तो चलिए मेरे पास एक ख़राब सी डी I coil है, मैं आपको टेस्टिंग करने के लिए दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए ये मेरा दूसरा स्विच कंपनी का लगाया है, तो मैंने ओल्ड जो सी डी I है मैंने इसे रखा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। बाइक मेरा स्टार्ट नहीं होगा इससे, ठीक है। मेरा लाइन ठीक है एकदम, देखिए एकदम ठीक है, स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट नहीं होगा। उसके बाद देखते हैं ये नया सी डी I लगा के अब स्टार्ट हो जाएगा। देखिए स्टार्ट हो जाएगा। इसमें छः कनेक्शन है, लेकिन चार पाँच तार रहता है, एक फालतू है। देखिए एकदम स्टार्ट हो गया। तो इसका मतलब मैं आपको सब काफ़ी सारी जानकारी दे दिया दोस्तों। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बाइक का साथ रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूँ, दिखाते रहता हूँ। फिर अगला वीडियो हाजिर होऊंगा अगले वीडियो के साथ। मेरा नाम है सजीर।